हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो यूजुअली आपने देखा होगा कि हम लोग संडे का फंडा वीडियो जनरली बाहर जाके बनाते हैं, बट यार मैंने सोचा कि आज हम क्यों ना हमारा संडे का फंडे का वीडियो जो है वो घर से बनाएं। तो बच्चों मैं आज आपको ये बताने वाला हूँ कि यार जो हमारे पास Organic Matter होता है और Inorganic Matter होता है उसमें बेसिकली डिफरेंस क्या है, और इसे हम कुछ प्रैक्टिकल पर्पज से भी देखेंगे बच्चों कि हम प्रैक्टिकली कैसे डिफरेंशिएट कर सकते हैं। तो आओ यार, मैंने कुछ यहाँ पर रखा रखा है आपके लिए। देखिए यहाँ पे एक सेटअप बना रखा है छोटा सा। अगर <laughs> वैसे बच्चों आज संडे का दिन है, ठीक है, बट स्टिल मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि यार ये जो सैंपल मैंने रख रखे हैं तो इनके एक एक के नाम बता देता हूँ पहले तो मैं थोड़ा सा आपको ये प्रॉपरली दिख रहा होगा। सबसे पहले आपको ये दिख रहा होगा बच्चों, ये वेजिटेबल ऑयल है, ठीक है। ये हमारे पास है यार सॉल्ट, ये हमारे पास है यार बेकिंग सोडा, और ये हमारे पास है ग्लूकोज, ये बच्चों हमारे पास है सैंड, और ये हमारे पास है सैनिटाइजर, जिसे अब हम भूल चुके हैं, है ना, कोरोना चले गया इसलिए। तो यार मैंने यहाँ पे सेटअप क्या बना रखा है कि मैंने एक इंडक्शन ले लिया है ना, और यहाँ पे एक हमारे पास पैन है। अब इसमें हम लोग क्या करा हुआ है कि यहाँ पे मैंने ग्लूकोज को डाल रखा है जी, है ना, ग्लूकोज आपको दिख रहा होगा, ग्लूकोज को मैंने ऐड कर रखा है। अब एक काम करते हैं, इसको चालू करते हैं बच्चों। आप बोलोगे सर ये क्या कर रहे हो, आप देखो बस क्या कर रहे हैं। ये ग्लूकोज है भाई, और ये हमने चालू कर दिया इस पैन के ऊपर हीटिंग करना है इसकी। अब एक बात मैं बताता हूँ बच्चों, ये हमने जो ग्लूकॉन डी लिया हुआ है या ग्लूकोज आप लेते हैं, इसके अंदर सिर्फ ग्लूकोज नहीं होता, और भी चीज़ें एडेड होती है। जैसे मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे पढ़ाता हूँ, आपको समझ में आएगा मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ एग्जैक्टली। यहाँ पे अगर आप देखें बच्चों तो इसके अंदर जो कंसंट्रेशन है, जैसे इसके इंग्रेडिएंट में लिखा हुआ है 52% ग्लूकोज रहता है, 45% सुक्रोज है, फिर acidity regulator, minerals and common edible salt and vitamin C, ये सारी चीजें हैं। बट उसके पहले ये देखो ये क्या हो गया, ये हीटिंग चल रही है, ठीक है, राइट, ये हीटिंग चल रही है और धीरे धीरे आपको देख रहे हो यहाँ पे धुआं उठ रहा है, देखो आपको धुआं दिख रहा हो I think, और धीरे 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 हमारा ग्लूकोज क्या हो चुका है, इवेपोरेट हो चुका है। यहाँ पे अब ग्लूकोज नहीं बचा है ना, इसमें कुछ एक चीज होंगी जो शायद नहीं उड़ेंगी क्योंकि इसमें आपको मैंने बताया जैसे यहाँ पे सॉल्ट भी है, है ना, और आप देख रहे हो कि बच्चों ये हीटअप होके क्या हो चुका है, इवेपोरेट हो चुका है। यानी एक तरीके से अगर मैं एक जनरल बात बोलूं बच्चों तो हमारा जो ग्लूकोज है वो बेसिकली CO2 H2O में कन्वर्ट हो गया, राइट। और वो H2O भी थोड़े टाइम बाद क्या होगा बच्चों, हमारे पास इवेपोरेट हो जाएगा क्योंकि वाटर की भी हीटिंग चल रही है साथ में। तो अब मैं आपको फर्दर चीजें अपने नेक्स्ट वीडियो में बताता हूं बच्चों। हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो जैसे भी आपने देखा कि हमने ग्लूकोज को हीटअप करा और हीटअप करने के बाद उसे कन्वर्जन दिया किसमें, CO2 और H2O में। तो बच्चों अगर वो प्योर ग्लूकोज होता तो बच्चों कुछ भी नहीं दिखता, बाकी उसमें सुक्रोज भी था, है ना, यानी शुगर भी कंटेन था उसके अंदर, तो नो डाउट शुगर के क्रिस्टल्स बन जाते हैं। जैसे आपने देखा होगा बच्चों कि जब हम चाशनी बनाते हैं तो वो थोड़ा सा स्टिकी हो जाती है, राइट।
तो इसलिए वो थोड़ा सा डार्क ब्राउन आपको दिखने लगा होगा थोड़े टाइम बाद, है ना। आप वीडियो गौर से देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं बच्चों कि यार डिफरेंस क्या है Organic और Inorganic Matter में। तो बच्चों सबसे पहले हम थोड़ा सा फंडामेंटली समझ लेते हैं चीजों को, फिर मैं आगे आपको डिफरेंस भी बताऊंगा और कुछ एक छोटे मोटे एक्सपेरिमेंट और भी बता दूंगा, ठीक है। तो आइए बच्चों हम लोग पहले इसकी बात कर लेते हैं कुछ फंडामेंटल चीजों की जो कि हमें पता होना चाहिए। यार जैसे आप जानते हो बच्चों कि अगर मैं मैटर की बात करूं तो हमारे पास दो टाइप का मैटर होता है। एक होता है सर Organic और दूसरा होता है Inorganic Matter. अब अगर हम बात करते हैं बच्चों Organic Matter की, तो Organic Matter वो मैटर होता है जिसके अंदर कार्बन या फिर हाइड्रोकार्बन क्या होना चाहिए, प्रेजेंट होना चाहिए। अगर इसके अंदर प्रेजेंट है तो हम इसको Organic मान लेते हैं। इसी प्रकार से बच्चों अगर हम Inorganic Matter की बात करें तो अगर मान लीजिए हमारे पास कार्बन या फिर हाइड्रोकार्बन या दोनों ही किसी कंपाउंड के अंदर प्रेजेंट नहीं है तो फिर इसे मान लेते हैं बच्चों हम लोग क्या, Inorganic Matter. अब Organic Matter के अंदर भी हमारे पास फर्दर दो चीजें हैं जी, क्या क्या सर? एक होता है बच्चों बायोडिग्रेडेबल और एक होता है हमारे पास नॉन बायोडिग्रेडेबल। सर ये क्या है? अगर मैं बात करूं बच्चों बायोडिग्रेडेबल की, तो ये वो Organic Matter है जिसके अंदर से माइक्रो ऑर्गेनिज्म कार्बन या हाइड्रोकार्बन को एक्सट्रैक्ट कर सकता है for their source of energy. But यहीं पे अगर हम बात करें नॉन बायोडिग्रेडेबल Organic Matter की, तो ये वो मैटर है बच्चों जिसके अंदर आपका कार्बन या हाइड्रोकार्बन प्रेजेंट तो है, है ना, बट ये Organic का पैटर्न बता रहा हूं, प्रेजेंट तो है बट माइक्रो ऑर्गेनिज्म इसमें से कार्बन या हाइड्रोकार्बन को निकाल नहीं सकता, है ना। अब ऐसे कई सारे Inorganic Matter भी होंगे जो नॉन बायोडिग्रेडेबल हो सकते हैं। क्यों? माइक्रो मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म इसे कंज्यूम ही नहीं करेंगे पहली बात तो, क्योंकि इसके अंदर कार्बन और हाइड्रोकार्बन प्रेजेंट नहीं है। तो कुछ हमारे पास Organic कंसंट्रेशन भी ऐसा होता है जो नॉन बायोडिग्रेडेबल हो, और कुछ इनऑर्गेनिक भी होता है, यानी हम बोल सकते हैं Inorganic भी होता है जो कि नॉन बायोडिग्रेडेबल नेचर होता है, राइट। अब इसी के साथ बच्चों एक टर्म और मैं समझाता हूं जिसे बोलते हैं यार volatile and non volatile solids, volatile solids and non volatile solids. Non volatile solids को हम लोग फिक्स सॉलिड भी बोल देते हैं कभी कभी, है ना। अब बात करते हैं वोलेटाइल का मतलब क्या। मान लीजिए आपके पास कोई सॉलिड है, है ना, वोलेटाइल सॉलिड के बारे में बता रहे हैं जी। अगर आपके पास कोई सॉलिड है, उसको आपने हीटअप करा, उसका टेम्परेचर राइज करा, जैसे ही टेम्परेचर राइज करोगे अपने आप को गैसेस में कन्वर्ट करना चालू कर देगा। जैसे अभी आप देख रहे थे ग्लूकोज के बारे में, वो वोलेटाइल Organic कंपाउंड है, है ना। क्यों? क्योंकि आप हीटअप करोगे, अगर वो प्योर ग्लूकोज होता ना बच्चों, कुछ नहीं दिखता हमें, वो सीधे के सीधे उड़ जाता, राइट। तो प्योर ग्लूकोज होता तो सॉलिड से डायरेक्टली गैस में कन्वर्ट हो जाता और काम खत्म हो जाता जी, राइट। तो वोलेटाइल Organic कंपाउंड था ग्लूकोज। नॉन वोलेटाइल सॉलिड की बात करें बच्चों तो इसका मतलब ये हो गया कि हमारे पास कोई सॉलिड है बट अगर हम टेम्परेचर राइज भी करें तो ये अपना फॉर्म चेंज नहीं करेगा, ये क्या रहेगा जी, सॉलिड ही रहेगा, ठीक है, ये क्या रहेगा, सॉलिड ही रहेगा। तो आइए बच्चों आप सैंपल पे आते हैं और उसी के साथ मैं आपको डिफरेंस भी बताता हूं। तो सबसे पहले यहां पर मेरे पास है बच्चों सॉल्ट, आपको दिख रहा होगा ये सॉल्ट है। फिर ये मेरे पास है सैंड। अब ये दोनों क्या है बच्चों, अगर मैं इन दोनों की बात करूं तो ये दोनों इनऑर्गेनिक इन नेचर है, राइट। सॉल्ट भी इनऑर्गेनिक है, सैंड भी इनऑर्गेनिक है, like S I O two and this is N A C L, right. अब अगर हम बात करें बच्चों दूसरे सैंपल की, जैसे कि हमारे पास है वेजिटेबल ऑयल, अल्कोहल और ये है जी ग्लूकोज, जिसको अभी हमने थोड़ी देर पहले बर्न किया था। तो ये क्या है बच्चों, ये बेसिकली ऑर्गेनिक इन नेचर है। बट आपको एक कॉमन सी चीज दिख रही होगी बच्चों कि यार मैंने ऑर्गेनिक के अंदर आपको सॉलिड भी दिखाया और लिक्विड भी दिखा रहा हूं, बट इनऑर्गेनिक के अंदर मैं आपको सिर्फ क्या दिखा रहा हूं, सॉलिड दिखा रहा हूं। तो एक डिफरेंस ये ध्यान रखना कि मोस्टली, मैं मोस्टली बोल रहा हूं, ध्यान रखना ये भी, मोस्टली जो इनऑर्गेनिक होते हैं बच्चों वो सॉलिड फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं, और जो ऑर्गेनिक होता है वो तीनों फॉर्म में प्रेजेंट हो सकते हैं, सॉलिड, लिक्विड, गैस, ये तीनों फॉर्म में अवेलेबल हो सकते हैं। तो पहला डिफरेंस तो आपको ये समझ में आ गया कि ऑर्गेनिक कंपाउंड जो होता है या तो हमारा सॉलिड, लिक्विड, गैस भी हो सकता है, बट इनऑर्गेनिक मोस्टली क्या होता है, सॉलिड होता है। अगर हम बात करें बच्चों जो ऑर्गेनिक compounds होते हैं ये हमारे पास लिविंग ऑर्गेनिज्म से पाए जाते हैं, बेसिकली जैसे प्लांट हो गया, एनिमल हो गया, क्योंकि ये सब चीज भी किससे बने हुए हैं, कार्बन से बने हुए हैं, इसलिए जो हमें आउटकम मिलेगा या प्रोडक्ट मिलेगा वो भी कार्बन बेस्ड होगा। तो बच्चों ऑर्गेनिक कंपाउंड मोस्टली कहां से मिलता है, लिविंग ऑर्गेनिज्म से मिलता है। बट इनऑर्गेनिक कंपाउंड जो होता है वो हमें कहां से मिलता है, नॉन लिविंग थिंग से मिलता है, है ना। जैसे कि हमारे पास मिनरल्स, तो मिनरल्स बेसिकली हमारे पास क्या है, एक नॉन लिविंग थिंग से नॉन लिविंग थिंग चीज है, और हम बोल सकते हैं वहां से हमारे पास सोर्स आ रहा है किसका, इनऑर्गेनिक कंपाउंड का। बात करें बच्चों नेक्स्ट डिफरेंस की, दैट इज बेसिकली सॉल्युबिलिटी। अब इसके लिए हम थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट कर लेते हैं। यार ये ऑयल है, ये वाटर है, ये क्या है, ऑर्गेनिक है ना। तो ऑर्गेनिक के अंदर हमने क्या करा, थोड़ा वाटर डाला। अब आप देख रहे होगे बच्चों कि यार यहां पर ऑयल ऊपर है और वाटर अभी भी नीचे है, ठीक है। थोड़ा और डालते हैं तो आपके पास क्या होगा, यहां पर ऑयल और ऊपर आ जाएगा। देखिए ऑयल की लेयर ऊपर दिख रही है और नीचे आपके पास क्या है, वाटर। तो इसका मतलब क्या हुआ, यहां पे सॉल्युबिलिटी क्या है बच्चों, लो है, यानी आपके पास जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है वो वाटर के साथ सॉल्युबल कम होता है। चलो एक और काम करते हैं हम लोग, जरा अल्कोहल के अंदर का देखते हैं बच्चों क्या होता है। अब आपको दिखने में ऐसा लग रहा होगा कि मिक्स हो गया, बट एक्चुअल में अगर देखोगे ना बच्चों तो आपको ज्यादातर ब्लू पोर्शन जो होगा ना वो टॉप पे दिखेगा, राइट। जो अल्कोहल होगा वो यूजुअली आपको टॉप पे दिखेगा और नीचे जो होगा बच्चों वो हमारे पास वाटर है, राइट। तो ये भी क्या है हमारे पास, लो सॉल्युबल है। नो डाउट थोड़ी बहुत सॉल्युबिलिटी होगी, ऐसा नहीं जीरो सॉल्युबिलिटी है, बट हाँ इनकी सॉल्युबिलिटी की अगर हम बात करें ऑर्गेनिक कंपाउंड की, ये लेस सॉल्युबल होते हैं। अब इसी चीज में आते हैं बच्चों कि यार हमारे पास इनऑर्गेनिक कंपाउंड है, let us consider salt, mix करते हैं, ठीक है। अभी तो क्रिस्टल दिख रहे हैं, कहां गया भाई हमारा स्पून, इसको मिक्स कर दीजिए। थोड़े टाइम बाद क्या होगा, ये जो सॉल्ट है ना NaCl, ये पूरा का पूरा घुल जाएगा यार वाटर के अंदर, है ना। तो इसकी सॉल्युबिलिटी क्या होगी बच्चों, इसकी सॉल्युबिलिटी थोड़ी सी ज्यादा है। तो इनऑर्गेनिक कंपाउंड की, है ना, कुछ एक इनऑर्गेनिक कंपाउंड, आप जैसा बोलोगे कि सर सैंड में आप पानी डाल दोगे तो सैंड भी तो सॉल्युबल नहीं हुई, बट हाँ मैं आपको एक जनरल डिफरेंस बता रहा हूं। अब यहां पर ये सॉल्युबल तो नहीं होगा, ये आप भी जानते हैं, राइट। बट मैं अगर बात करूं बच्चों, इस कंडीशन पे अगर आप देखें कि मोस्टली हमारे पास जो इनऑर्गेनिक कंपाउंड है, है ना, जो मिनरल से आ रहे हैं, तो वो बेसिकली हायर सॉल्युबल होते हैं as compare to organic compound. तो ये बात का भी ध्यान रखना, ठीक है, ये बात भी समझ में आती है। फिर मैंने आपसे बोला बच्चों, organic compound जो होता है वो biodegradable in nature as well as non biodegradable in nature होता है। बट मोस्टली अगर देखा जाए तो हमें ज्यादातर बायोडिग्रेडेबल फॉर्म में मिलता है। तो हम यहां पे मान लेते हैं कि यार organic compound बायोडिग्रेडेबल है और इनऑर्गेनिक कंपाउंड तो नॉन बायोडिग्रेडेबल है, माइक्रोऑर्गेनिज्म इसे कंज्यूम नहीं करने वाला। अभी वोलेटाइल और नॉन वोलेटाइल कंडीशन मैंने बताई थी। अब यार एक बात बताओ, अगर इस सैंड को मैं हीटअप करता तो ये किसी में कन्वर्ट होता क्या? नहीं होता। तो बट ऑब्वियसली बात है ये एज इट इज रहता, तो इसका मतलब है ये कैसा हो गया, नॉन वोलेटाइल। और हमने जो ग्लूकोज को हीट करा था तो ग्लूकोज को कन्वर्ट कर दिया था CO2 में, तो बट ऑब्वियसली बात है ये क्या था, वोलेटाइल। और आपने ये देखा था बच्चों, कुछ ही टाइम के अंदर हमारे पास जो ग्लूकोज है वो कन्वर्ट हो रहा था गैसेस के अंदर एंड वाटर वेपर्स के अंदर। तो इसका मतलब है इनका जो मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट होता है वो बहुत कम होता है organic compounds का, और जो हमारे इनऑर्गेनिक compounds होते हैं इनका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट थोड़ा सा हाई होता है। अगर आप इसको कन्वर्ट भी करना चाहें तो बहुत हाई टेम्परेचर लगेगा बच्चों, जब जाके हम सैंड को कुछ कन्वर्जन दे सकेंगे, राइट। तो यहां पर बच्चों ये डिफरेंस होता है organic compound and inorganic compound पे। आई होप ये चीज आपको समझ में आई होगी बहुत अच्छे से। तो ऐसे वीडियो के लिए जुड़े रहिएगा और अब अपकमिंग वीडियोस में हम लोग और ऐसी कोई बातों को समझेंगे, ठीक है। So thank you so much for join the session. Let's meet in the next video guys. Bye bye and take care and good day.